तो एक बंदे का प्रॉब्लम आया है one of my subscribers problem क्या था भाई, जब मेरे गर्लफ्रेंड के साथ मैं relationship में गया ना तो उसने मुझे बोली कि भाई I will never cheat on you मैं तुम्हारे ऊपर कभी cheating नहीं करूंगी, मेरे ऊपर एक बार भरोसा रख के तो देखो, फिर देखो क्या होता है। फिर क्या हुआ, सात दिन गए, सात दिनों बाद उसने अचानक से ये बोलना शुरू कर दिया कि I guess this relationship is not working anymore मतलब ये relationship काम नहीं कर रहा है। तो ये बोल के उसने मुझे अचानक से ब्लॉक कर दिया। फिर क्या हुआ, दूसरे लड़के के साथ relationship में चली गई। अब क्या करूँ भाई? ठीक है, चलो शुरू करते हैं। अब शुरू करने से पहले मैं एक एजम्पशन लेके चल रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि तुमने तो मुझे फुल इन्फॉर्मेशन नहीं दिया, तुम्हारे बारे में मैं कुछ नहीं जानता, ठीक है ब्रो। तो क्या हुआ, मैं ये असम्पशन लेके चल सकता हूँ कि तुमने तुम्हारे साइड से बिहेवियर्स तुमने पॉजिटिव रखे, तुम तुम्हारे साइड से न्यूट्रल थे, तुम्हारा इंटेंशंस कोई गलत नहीं थे, ये लेके हम चल सकते हैं। क्योंकि भाई देखो, एक relationship में दोनों साइड से प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, तुम्हारे साइड से भी हो सकते हैं, उसके साइड से भी हो सकते हैं। तो मैं यहाँ पे अभी के लिए ये अज्यूम करके चल रहा हूँ कि तुम्हारे साइड से तुमने कोई प्रॉब्लम नहीं किया है, तभी मैं इस प्रॉब्लम में आगे बढ़ सकता हूँ। और भाई तुम लोग जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हो ना, तुम्हारा भाई कोई प्रॉब्लम हो, कोई क्वेश्चन हो जिसके बारे में तुम ऐसे ही वीडियो चाहते हो, तो मेरे को Instagram पे बेझिझक इस आईडी पे भेज सकते हो, या तो यूट्यूब के comments में भी लिख सकते हो, मैं उसके बारे में देखूंगा और वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूंगा। भाई देख नहीं रहे हो, कुछ दिनों से मैं यही कर रहा हूँ, तुम लोगों के प्रॉब्लम्स के ऊपर ही मैं वीडियो बना रहा हूँ। और भाई देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो ना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करोगे तो चैनल का नाम भूल जाओगे, फिर चले जाओगे भाई, प्रॉब्लम देके चले जाओगे, सोल्यूशन भी आ जाएगा लेकिन तुम्हें नहीं मिलेगा। मैं ये नहीं चाहता भाई, ठीक है। और वीडियो को एंड तक देखो, नहीं तो तुम लोग बहुत कुछ मिस कर डालोगे। अब तुम्हें ये चीज़ समझना होगा कि तुम्हारे साथ जो भी हुआ है ना, वो ऑफिशियली cheating नहीं है, क्योंकि cheating एक अलग चीज़ है। cheating का मतलब क्या है, तुम्हारे साथ relationship में रहते रहते अगर कुछ करती है, वो किसी के साथ बात करती है रोमांटिकली, किसी के साथ चली जाती है, या किसी के साथ फ्लर्टेशन हो रही है, कुछ भी हो रहा है दोनों के बीच में, उसको तुम cheating हंड्रेड परसेंट कह सकते हो भाई। लेकिन इस केस में भाई लड़की ने एक बहुत ही इंटेलिजेंट चीज़ किया है भाई, बहुत ही चालाकी से तुम्हारे साथ उसने पहले break-up कर लिया, जो कि ऑफिशियली एक नेचुरल प्रोसेस है। अगर उसने break-up कर दिया तो भाई यहाँ पे तुम दोनों के बीच में कोई वास्ता नहीं रहता, तो she is free to go with some other guy. लेकिन अनऑफिशियली तुम इस चीज़ को cheating की तरह एक चीज़ कह सकते हो, क्योंकि अगर तुम लड़की के पर्सपेक्टिव से ये चीज़ देखते हो ना, तो शायद उसको ये प्रॉमिस नहीं करना चाहिए था कि I will never cheat on you. शायद वो ये कह सकती थी कि हाँ मैं relationship में जा रही हूँ, लेकिन हम अभी एक दूसरे को जानने वाले हैं, एक दूसरे के साथ वक्त बिताएंगे, फिर हम डिसाइड करेंगे कि हमें फ्यूचर में क्या करना चाहिए। लेकिन भाई तुम क्या एक्सपेक्ट करोगे हर इंसान से कि हर इंसान अपना प्रॉमिस रखने वाला है? हर इंसान दस में से आठ प्रॉमिसेस रखता है, बीस में से सत्रह प्रॉमिसेस रखेंगे भाई, फिर तो वो ट्रस्टवर्दी इंसान हो गया ना। तुम कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हो? हर इंसान तो ऐसा नहीं होता ना। तो तुम उसको अच्छाई का पार्ट पढ़ाने या उसको सुधारने की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने की गलती मत करने जाना, ठीक है। अल्टीमेटली फेल हो जाओगे, फ्रस्ट्रेटेड हो जाओगे, कोई जरूरत नहीं है। अब उसने मेरे साथ ऐसा क्यों किया, उसको ऐसा नहीं करना चाहिए, तो उसने बहुत बुरा किया मेरे साथ, क्यों किया ऐसा, ये सब सोचने मत जाओ, अपना दिमाग खराब मत करो, अपना टाइम भी बर्बाद मत करो, क्योंकि तुम्हें कोई आंसर नहीं मिलने वाला है, कुछ नहीं मिलने वाला है, ये सब ढूंढने मत जाओ भाई। देखो जो किया तुम्हारे साथ किया, ये अनफेयर वर्ल्ड है, ये यहाँ पे तुम्हारे साथ कोई भी कुछ भी कर सकता है। इसको लेके सोच के सोचने में अगर मैं लग जाऊंगा तो पूरी जिंदगी चली जाएगी मेरी, ठीक है। मत सोचो इन सब चीज़ों के बारे में, बुरा किया किया मेरे साथ, ठीक है, इंसान सभी अच्छे नहीं होते, मेरे साथ बुरा भी हो सकता है, मेरे साथ इंसान बुरा कर भी सकता है। इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, कोई शॉकिंग बात नहीं है इसमें। एक्चुअली तुम्हारे साथ अच्छा हुआ है, पता है क्यों? क्योंकि उसने सिर्फ तुम्हारा सात दिन लिया है। सात दिन बहुत ही कम होते हैं, लोगों का तो ना जाने दो तीन चार कितने साल निकल जाते हैं relationship के चक्कर में, जहाँ पे बहुत ही डीप बॉन्डिंग हो जाते हैं, कितने मेमोरीज होते हैं, एक्सपेक्टेशन, कनेक्शंस, ट्रस्ट कितने बिल्ड हो जाते हैं कि भाई उन सब चीज़ों को छोड़ छाड़ के निकलना इतना डिफिकल्ट हो जाता है कि तुम सोच भी नहीं सकते, तुम अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते भाई। तुम्हारा तो सिर्फ सात दिन गया है भाई, लोगों का तो सात साल चला जाता है। तुम फिर भी प्रॉफिट साइड में हो क्योंकि तुम डेटिंग में हो। लोग तो भाई शादी करने के दस दिन बाद डिवोर्स ले लेते हैं, उनका सोचो एक बार सिचुएशन। अब साला मेरे को एक बात बताओ कि तुम इस इंसान के साथ relationship में गए कैसे, क्या सोच के गए थे, क्या जानते हो उस इंसान के बारे में? ना तुम कुछ जानते हो, ना तुमने कुछ जानने का कोशिश भी किया है भाई, लेकिन एक्सपेक्टेशन भर भर के रखे हैं तुमने। एक्सपेक्टेशन तुम्हारे आ कहाँ से रहे हैं? मैं तुम्हें ये बताऊंगा कि एक्सपेक्टेशंस मत रखो, ये तो दूर की बात है। एक्सपेक्टेशंस आ कहाँ से रहे हैं, पहले मेरे को ये जवाब दो। ये बात ध्यान में रखना, ठीक है, दिमाग में ये घुसा लो बात कि भाई किसी भी इंसान के साथ कोई भी एक्सपेक्टेशंस मत रखना जब तक कि उस इंसान के बारे में तुम्हारे पास नॉलेज ना हो। एक इंसान के बारे में तुम कुछ नहीं जानते तो एक्सपेक्टेशंस भी नहीं रखना चाहिए। इस एस्पेक्ट को लेकर तुम्हें बहुत ही केयरफुल होना होगा जिंदगी में, क्योंकि ये relationship का जो एस्पेक्ट है ना, ये बहुत ही सेंसिटिव एस्पेक्ट है। इसके बारे में अगर केयरफुल नहीं होते हो तो तुम्हारी जिंदगी में बड़े बड़े लगने वाले हैं भाई, इतने बड़े बड़े हैं। और अगर relationship के और भी एस्पेक्ट्स के बारे में जानना चाहते हो तो भाई खुशी खुशी इस बुक को खरीद सकते हो, certain things in an uncertain life. भाई मैंने खुद लिखा है इस बुक को, अमेजोन का लिंक तुम्हें डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। उसको जाओ चेकआउट करो, अगर खरीदने का मन करे तो खरीद के पढ़ना शुरू कर दो, क्योंकि भाई इसमें लव और relationship के बारे में पूरा का पूरा चैप्टर है भाई, ठीक है। हर एक प्रॉब्लम का सोल्यूशन तुम्हें शायद मिल सकता है, बहुत ही अच्छे अच्छे पर्सपेक्टिव्स तुम्हें इस बुक में मिल जाएंगे, ठीक है। तो इसको खरीदो, खरीद के पढ़ना स्टार्ट कर दो और फिर मेरे को बताओ कि तुम्हें कैसा लगा। तुम्हें अपने relationship के बारे में जो भी कॉन्सेप्ट्स लेके घूम रहे हो ना, या जो भी पर्सपेक्टिव्स है तुम्हारे पास, उनको चेंज करना होगा, क्योंकि वो आउटडेटेड हो चुके हैं पॉसिबली, या तो भाई वो स्टीरियोटिपिकल है या तो कॉमन है बहुत ही। उनको लेके अगर तुम चलते हो ना भाई इस मॉडर्न वर्ल्ड में, भाई तुम्हें बहुत सारे प्रॉब्लम्स फेस करने पड़ सकते हैं relationship में, या तो भाई तुम एक हेल्दी relationship ढूंढ नहीं पाओगे। तुम्हें क्या करना होगा, उनको चेंज करना होगा न्यू पर्सपेक्टिव्स के साथ भाई, न्यू वर्जन 2.0 पर्सपेक्टिव्स के साथ, तभी तुम भाई एक हेल्दी relationship को फाइंड कर सकते हो। अपना पर्सपेक्टिव चेंज करना होगा, इसीलिए मैं कह रहा हूँ पर्सपेक्टिव चेंज करो। ये सब मूवीज का आइडियाज कलेक्ट करना बंद करो, इससे बर्बाद ही हो जाओगे भाई। तुम मूवीज का आइडिया लेके चलोगे ना तो बर्बाद हो जाओगे। रियलिटी में कदम रखो, रियलिटी के बारे में सोचो, रियलिटी में क्या होता है ये सब जानने की कोशिश करो भाई। relationship के जो भी डायनामिक्स है ना, इनको जानने की कोशिश करो। अगर तुम्हें नए नए पर्सपेक्टिव चाहिए relationship के बारे में तो मेरा एक अलग प्लेलिस्ट है भाई relationship के नाम का, उसमें जितने भी वीडियोस है ना एक एक करके देखना स्टार्ट कर दो भाई। ये सब आइडियाज कब के भूल चुके होगे, नए नए पर्सपेक्टिव्स आएंगे, नए नए आइडियाज के बारे में जान पाओगे, बहुत सारे प्रॉब्लम्स वैसे भी तुम सॉल्व कर डालोगे। किसी भी इंसान के साथ अगर तुम relationship में जाते हो, सबसे पहले तुम्हें ये चीज़ देखना होगा कि वो इंसान का बिहेवियर कैसा है तुम्हारी तरफ, वो इंसान का इंडिकेशंस की तरफ फॉलो करो। इंडिकेशंस देखो कि उस इंसान का क्या क्या चल रहा है भाई, क्या क्या वो तुम्हारे साथ कर रही है, क्या क्या वो करना चाहती है, उसके इंटेंशंस क्या है तुम्हारी तरफ, क्या वो कर रही है, थोड़ा सा रेजिस्ट कर रही है, थोड़ा सा मतलब तुम्हारे बिहेवियर्स की तरफ वो रेजिस्टेंस ला रही है, ये सब तुम्हें देखना होगा। मतलब छोटे छोटे है ना भाई, तुम्हारा कॉल कट कर रही है या तुम्हें इग्नोर कर रही है थोड़ा थोड़ा, तुम्हें उतना भाव नहीं दे रही है, उतना प्रायोरिटी तुम नहीं हो उसके लिए, ये तुम्हें पहले से नोटिस करना होगा। शायद तुम ये इंडिकेशंस तुम पहले से अगर नोटिस करते हो ना, इस प्रॉब्लम में, इस झंझट में तुम पड़ोगे ही नहीं कभी भी। अगर तुम्हें थोड़ा सा भी आँच मिले कि ये इंसान थोड़ा सा ऑपोजिट बिहेवियर दिखा रही है या थोड़ा सा रेजिस्ट करने की कोशिश कर रही है तो तुम्हें उसी वक्त सोच लेना चाहिए कि हाँ इंसान के साथ शायद मेरे को नहीं जाना चाहिए या मेरे को सोच समझ के चलना चाहिए। ऐसा किसी भी इंसान के पास मत जाओ जो कि तुम्हें एक लीस्ट प्रायोरिटी के हिसाब से देखता है या तो बैकअप प्लान के हिसाब से देखता है। मतलब कोई नहीं तो भाई ये बेवकूफ़ तो है ना अल्टीमेटली। ऐसे इंसान के पास मत जाना, क्योंकि अगर तुम डिटेल्स में उनके बिहेवियर्स को ऑब्जर्व करते हो ना तो तुम्हें अल्टीमेटली पता चल ही जाएगा कि तुम उनके लिए एक ऑप्शन हो या प्रायोरिटी। अब सबसे बड़ी बात भाई, relationship के बारे में कभी भी डेस्परेशन मत लाना, आउट ऑफ डेस्परेशन काम मत करना, हड़बड़ी मत करना, पेशेंटली काम करो, थोड़ा सा सोच समझ के काम करो। किसी भी इंसान के साथ relationship में घुस गए भाई, क्योंकि मेरे को नहीं मिल रहा है तो भाई मैं किसी भी इंसान के साथ घुस जाऊंगा, इससे बड़ा बेवकूफ़ थॉट आज तक मैंने नहीं देखा है भाई कि भाई relationship में मेरे को जाना ही है, जाना है भाई। सिंगल रह जाओ, सिंगल रहना बहुत ही बेहतर है भाई। अपना मरवाने से अच्छा है कि सिंगल रह जाओ, आप एटलीस्ट हैप्पी रहोगे तुम। एक relationship में जाके अगर मरवाना ही है तो तुम्हें भाई क्यों जाओगे, मैं अकेले खुश हूँ भाई। तब तक सिंगल रहो जब तक कि तुम्हें एक कंपेटेबल इंसान ना मिले भाई, जब तक कि एक सही अच्छा इंसान के साथ relationship में नहीं आते, जब तक तुम्हें ये नहीं लगता पूरी तरीके से हर एक एस्पेक्ट्स की तरफ से कि हाँ ये एक हेल्दी relationship होने वाला है, शॉर्ट शॉर्ट टर्म में भी लॉन्ग टर्म में भी, तब तक relationship में मत जाओ, सिंगल रह जाओ, ठीक है। सिंगल रहने से मर नहीं जाओगे, ये सोचना होगा तुम्हें। सिंगल रहने से मर नहीं जाओगे, उल्टा हैप्पी रहोगे। जब तक कि एक हेल्दी relationship नहीं मिलता है मत जाओ, सिंगल रहो। मेरे को एक सिंपल क्वेश्चन का आंसर दो कि relationship का मतलब क्या है तुम्हारे लिए, relationship का पर्पस क्या होना चाहिए? हैप्पीनेस ही होना चाहिए ना भाई, एक्स्ट्रा हैप्पीनेस। अगर वो तुम्हें वहां पे नहीं मिल रहा है तो भाई मैं क्यों जाऊंगा relationship में? अनवांटेड relationship में नहीं जाना है, किसी भी इंसान के साथ मेरे को नहीं जाना है। सोच समझ के जाओ, इसलिए मैं कह रहा हूँ इन सब चीज़ों के बारे में सोच समझ के काम करो। अब यहाँ पे तुम्हारे साथ जो हो गया वो तो हो गया ना, उसको तो तुम चेंज नहीं कर सकते। अब तुम्हें क्या करना होगा, सिंपली मूव ऑन करना होगा और उस इंसान को भूलने का प्रोसेस स्टार्ट कर देना होगा। और अगली बार अगर किसी भी इंसान के साथ फ्यूचर में relationship में जाते हो तो भाई इन सब चीज़ों को ध्यान में रखना, ठीक है। जो भी बातें मैंने इस वीडियो में कहा ना, उनको ध्यान में रखते हुए भाई सोच समझ के एक इंसान के साथ relationship में जाओ, फिर देखो तुम्हारे साथ क्या होता है, ठीक है। चलता हूँ।